मेरी बेटी काम पर चली गई तो मैं भी नाश्ता करके अपने रूम में आराम कर रही थी। तभी अचानक मेरी नींद खुली तो मुझे किसी की कुछ आवाज सुनाई दी। मेरा नाम रिंकू है और मेरी उम्र फोर्टी साल है। मैं बंगलौर शहर में रहती हूँ। मेरे पति एक बिजनेस मैन है। मेरी एक बेटी है जिसका नाम जाया है। उसकी उम्र ट्वेंटी साल है। मैंने उसकी विवाह तीन महीने पहले एक अच्छे घर में करा दी थी। लड़का सरकारी नौकरी करता था, अच्छा पैसे कमाता था और अच्छे खानदान का भी था, तो मैं उसकी शादी अपनी बेटी से करवा दी। शादी की एक कारण ये भी था कि मेरे पति यानी जाया के पिताजी घर पर बहुत कम ही रहा करते थे। वो काम के सिलसिले में दिल्ली ही रहते थे। घर में सिर्फ हम माँ बेटी दोनों अकेले ही रहा करती थी। मैं प्राइवेट स्कूल के टीचर हूँ और मेरी बेटी भी बैंक में नौकरी करती है। मुझे मेरी बेटी के लिए ऐसा लड़का चाहिए था जो मेरी बेटी के साथ मेरे घर पर ही रहे, घर जमाई बनकर रहे, क्योंकि मेरी एक ही बेटी थी और मैं नहीं चाहती थी कि वो भी अपनी ससुराल जाकर रहे। जब मैं अपनी बेटी के लिए लड़का ढूंढ रही थी तो मुझे किसी ने बताया कि एक लड़का मेरी नजर में है जो बहुत अच्छा है और अच्छी नौकरी भी करता है। विवाह के बाद मेरी बेटी अपने पति मुकेश के साथ बहुत खुश थी। उन दोनों को देखकर मैं भी बहुत खुश थी। मैं स्कूल में पढ़ाकर शाम को जब घर आती थी तो मेरी बेटी और दामाद जी दोनों अपना अपना काम करके घर पर आ जाते थे। हम तीनों बहुत अच्छी और खुशी खुशी रह रहे थे। अब मेरा घर पूरा हरा भरा था। अब हमें किसी चीज की हमें कोई भी कमी नहीं थी। धीरे धीरे कुछ महीने गुजर गए और हम तीनों आपस में एकदम घुल मिल गए थे। मुकेश मेरा दामाद मेरी हर बात मानता था। वो मुझे हमेशा अपनी बाइक पर बिठाकर मुझे स्कूल तक पहुंचा देता था और जब शाम होता था तो मुझे वापस लेने के लिए भी आता था। हम तीनों रविवार के दिन मार्केट शॉपिंग करने या फिर डिनर करने हम तीनों जाते थे और बहुत मस्ती मजे किया करते थे। एक दिन अचानक से मुझे फोन आया कि मेरे पिताजी की तबीयत बहुत गड़बड़ है। ये बात मुझसे सुनकर रहा नहीं गया और मैं उन्हें देखने के लिए गांव चली गई थी। मैंने अपनी बेटी जाया और अपने दामाद संदीप से अपने साथ चलने के लिए कहा। मेरी बेटी, हाँ आप अपने साथ संदीप को ले जाए क्योंकि उन्हें छुट्टी है। अगले दिन मेरी बेटी नहा लोकर ऑफिस के लिए तैयार होकर ऑफिस निकल गई। मैं और मेरा दामाद भी पिताजी को देखने के लिए गांव निकल गया। हम दोनों बस स्टेशन के लिए ऑटो से गए और गांव पर जाने वाली एक ही बस थी। हम लोग बस में बैठ मेरे पीछे से संदीप भी बस में चढ़ गया। वहां पर हम लोगों को सीट नहीं मिली थी, इसलिए हम लोग खड़े होकर जा रहे थे। थोड़ी देर बाद बस ऐसे ही चलती रही और फिर दूसरे बस स्टॉप पर रुका तो वहां पर भी ज्यादा लोग बस में सवार हो गया। मुझे बहुत दिक्कत का सामना करके हम लोग अपने गांव पहुंच गए। वहां पहुंचने के बाद मैं अपने पापा से मिली और अपने भैया भाभी से भी मिली। सभी से मिलकर बहुत देर तक आपस में बातें भी किया। फिर अगले दिन मैं अपने घर के लिए वापस निकल गई। दिसंबर का महीना था और ठंडी बहुत ज्यादा था। मैं और संदीप दोनों फिर से उस बस में सवार होकर अपने घर पहुंच गए। बहुत ज्यादा ही ठंडी बढ़ गया था, जिसके कारण इस महीने की लास्ट तक स्कूल में छुट्टी हो गई। मेरी बेटी तो काम पर जाया करती थी क्योंकि उसकी नौकरी में थी। वो रोजाना अपने काम पर चली जाती। तो घर में मैं और सिर्फ मुकेश ही और मैं थे।
संडे के दिन हम सभी लोग घर पर थे। ठंड बहुत ज्यादा थी, इसलिए हम लोग बाहर नहीं गए और अपने अपने रूम में ही थे। मैं अपने रूम में बैठी थी कि मुझे कुछ देर बाद प्यास लगी। मैं पानी लेने अपनी रूम से बाहर निकली तो मुझे कुछ आवाज़ सुनाई दी। मैंने देखा कि यह आवाज़ मेरी बेटी के कमरे से आ रहा है। जब मैं उसकी कमरे के पास गई तो मैंने सुना कि मेरे दामाद जी मेरी बेटी से किसी पेपर पर साइन करवाने की तैयारी करवा रही है। पर मेरी बेटी ने कहा कि अच्छा अभी रख दो, मैं पढ़कर साइन कर दूंगी। तो संदीप ने कहा कि क्यों तुम्हें मुझे पर भरोसा नहीं है? तो मेरी बेटी ने बिना पढ़े उस पेपर पर साइन कर दिया। मैं कुछ नहीं बोली और चुपचाप किचन में जाकर एक गिलास पानी पी और फिर से अपने बेड में जाकर बैठ गई। अगली दिन मेरी बेटी काम पर चली गई तो मैं कुछ नहीं बोली और चुपचाप अपने कमरे में जाकर बैठ गया। मेरी बेटी काम पर चली गई तो मैं भी नाश्ता करके अपने रूम में आराम कर रही थी। तभी अचानक मेरी नींद खुली तो मुझे किसी की कुछ आवाज सुनाई दी। मैं अपने रूम से बाहर आई तो मुझे एक लड़की मुकेश से बातें करते दिखाई दी। मैंने पूछा, ये कौन है? तो वो मुझसे कहने लगा, जाया तो ऑफिस चली जाती है, है तो आप पूरे दिन काम करके घर में थक जाती हैं, इसीलिए मैं घर पर यह नौकरानी लेकर आ गया। पर मैंने कहा, बेटा इसकी जरूरत नहीं है, मैं तो घर पर बैठे बैठे बोर हो जाऊंगी। अगर मैं और आपकी लड़की से मुकेश ने सिर्फ पैसों के लिए ही शादी की थी और उसने इस घर की प्रॉपर्टी पर आपकी लड़की से साइन करवा ली है। यह घर आपने जब अपनी बेटी के नाम की थी तब से लेकर आज तक मुकेश इसके पीछे पड़ा था ताकि वह कैसे भी करके प्रॉपर्टी अपने नाम कर सके। तो फिर मैंने कहा, अच्छा तो फिर तुम इतने दिन तक कहाँ थी और तुमने इसका साथ क्यों दिया? इधर मैं उस लड़की से बातें कर ही रही थी कि मुकेश पता नहीं कब भाग गया। मैंने तुरंत पुलिस को फोन किया, लेकिन मुकेश नहीं पकड़ा गया। और मैंने उस लड़की यानी उसकी पत्नी को चार दिन तक जेल में भी रखा कि शायद कहीं वह उसको बचाने के लिए आए, लेकिन मुकेश उसे छुड़ाने तक नहीं आया। इतना धोखेबाज लड़का मैं जिंदगी में पहली बार देख रही थी। फिर मेरी बेटी ने कहा कि माँ, इसमें उस लड़की की कोई गलती नहीं है और गलती जिसकी है वह तो पता नहीं कहाँ भाग गया, तो फिर सजा हम इस लड़की को क्यों दे रहे हैं? मैंने भी सोचा कि हाँ मेरी बेटी सही बोल रही है, फिर हमने उसको क्यों दे रहे हैं? मैंने भी सोचा कि हाँ मेरी बेटी सही बोल रही है, फिर हमने उस लड़की को जेल से रिहा करवा दिया।